इस वीडियो में जानेंगे कि उत्तर प्रदेश में कब बेटियों को अपने माता पिता की संपत्ति में कानूनी रूप से अधिकार, कानूनी रूप से माता पिता की संपत्ति में हिस्सा नहीं मिलता है। आपने कई बार सुना होगा कि भाई बेटियों को माता पिता की संपत्ति में बराबर का हकदार है और बराबर हिस्सा मिलेगा। जी हाँ, बिल्कुल सही है। ये जो हिंदू उत्तराधिकार संशोधन अधिनियम 2005 जो है, इसमें 2005 में संशोधन कर दिया गया था और ये साफ साफ कर दिया था कि भाई पुत्र की भांति ही पुत्रियों को भी समान रूप से जो भी संपत्ति है माता पिता की, उसमें समान अधिकार होगा। यहाँ तक कि जो हिंदू उत्तराधिकार संशोधन अधिनियम 2005 जो है, इसमें यह भी स्पष्ट प्रावधान किया था कि भाई जो भी कृषि की भूमि है, कृषि की भूमि में पुत्र एवं पुत्रियों को समान अधिकार प्रदान किया जाए, स्पष्ट रूप से लिखा है। लेकिन वही जो राज्य की भूमि विधियाँ हैं, जो उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता या जो भी राज्य की जो कृषि भूमि की जो विधियाँ होती हैं वो अलग अलग होती हैं, वहाँ के लॉ अलग होते हैं जो भी कृषि भूमि है, ठीक है। वैसा ही एक उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता की धारा 108 में भी देखने को मिलता है, जहाँ पर पुत्रियों के साथ भेदभाव होता है। चलिए जान लेते हैं कब संपत्ति नहीं मिलती है पुत्रियों को। देखिए, जो हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 2005 था, उसने तो साफ कह दिया कि भाई पुत्रियों को समान अधिकार मिलेगा, चाहे वो कृषि भूमि हो चाहे कैसी भी संपत्ति हो। लेकिन भाई जब आप उत्तर प्रदेश से हैं और यदि मान लीजिए उत्तर प्रदेश में आपके पिताजी के नाम 10 बीघा कृषि की ज़मीन है और वो एक्सपायर हो गई, तो वहाँ पे जो विवाहित पुत्रियाँ हैं जिनकी शादी हो गई है, उन्हें पिता की जो कृषि भूमि जो है, जो भी ऐसी संपत्ति है, जो भी ज़मीन है, उसमें विवाहित बेटियों को हिस्सा नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता धारा 108 जो है, वो उसमें जो भी वर्ग दिए गए हैं, उत्तराधिकार का क्रम दिया गया है, वो भी आपको बता दें, तो उस क्रम में विवाहित बेटियां नहीं आती हैं। देखिए, उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता की धारा 108 में लगभग 15 वर्ग दिए गए हैं कि यदि कोई व्यक्ति मरता है अपनी संपत्ति को छोड़कर तो 15 वर्ग दिए गए हैं, 15 वर्गों तक उसकी संपत्ति जा रही है। तो सबसे पहले देखा जाएगा प्रथम वर्ग। यदि प्रथम वर्ग में कोई नहीं मिलता है तब दूसरे वर्ग को संपत्ति ट्रांसफ़र होगी, दूसरे वर्ग में कोई भी जीवित नहीं है तब तीसरे वर्ग को। तो प्रथम वर्ग में भाई कौन कौन है? यदि मान लीजिए आपके पिताजी कोई संपत्ति छोड़ के, कोई ज़मीन, कृषि की ज़मीन छोड़ के एक्सपायर होते हैं, तो वो जो ज़मीन छोड़ के गए हैं वह सबसे पहले प्रथम वर्ग को दी जाएगी। यदि प्रथम वर्ग में से कोई जीवित है। प्रथम वर्ग में कौन कौन होता है? जो व्यक्ति जिसकी मृत्यु हुई है उसकी विधवा, उसकी अविवाहित पुत्री और उसका पुत्र, ठीक है। अब यदि मान लीजिए उसके पुत्र की डेथ हो गई तो उसके पुत्र की जो विधवा होगी उसे संपत्ति मिलेगी। उसके पुत्र की कोई अविवाहित पुत्री है या कोई उसके पुत्र का पुत्र है तो संपत्ति उसे मिलेगी, वह प्रथम वर्ग में ही आएगा, ठीक है। यदि मान लीजिए जो व्यक्ति एक्सपायर हुआ है, जिसकी मृत्यु हुई है, उसके प्रथम वर्ग में कोई भी नहीं है, मान लीजिए उसकी अविवाहित पुत्री भी नहीं है, पुत्री भी नहीं है, उसकी विधवा भी नहीं है, तो वह संपत्ति जाएगी दूसरे वर्ग में। दूसरे वर्ग में आते हैं भाई माता और पिता। यदि उसके माता और पिता हैं तो वो संपत्ति माता पिता को ट्रांसफ़र हो जाएगी।
अब बात अब भाई आती है तीसरे वर्ग में। जैसे मान लीजिए उसके माता पिता भी जीवित नहीं है तो अब संपत्ति जाएगी तीसरे वर्ग में। तो तीसरे वर्ग में आती हैं विवाहित पुत्री। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यदि मान लीजिए कोई भी व्यक्ति जो है अपनी संपत्ति छोड़ के मरता है, कोई सॉरी मतलब जो भी कृषि भूमि छोड़ के एक्सपायर हो जाता है, उसकी जो भी कृषि भूमि होती है वो विवाहित बेटियों को, उत्तर प्रदेश में विवाहित बेटियों को नहीं मिलेगी। विवाहित बेटियों को तभी मिलेगी जब पहले वर्ग और दूसरे वर्ग का उत्तराधिकारी कोई भी जीवित नहीं रहा होगा, तब उसमें विवाहित बेटियों को संपत्ति मिलेगी। लेकिन भाई उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता में कुछ इस प्रकार उत्तराधिकार क्रम दिया गया है, लेकिन जो हिंदू उत्तराधिकार संशोधित अधिनियम 2005 जो है उसमें सभी को बराबर अधिकार दिया गया है। उसमें यह भी साफ-साफ कहा है कि भाई कृषि भूमि भी है तो भी पुत्रियों का समान अधिकार होगा। लेकिन भाई जब आप राजस्व संहिता की धारा 108 उठाएंगे तो इसमें विवाहित बेटियों को जिनकी शादी हो गई है उन्हें तीसरे वर्ग में रखा गया है, जो कि मेरे अनुसार गलत है, क्योंकि बेटियों को भी समानता का अधिकार दिया जाना चाहिए, चाहे बेटी अविवाहित है चाहे बेटी विवाहित है। ठीक है, क्योंकि दोनों जो लॉ हैं ये दोनों लॉ मेल नहीं खाते हैं। ठीक है, तो यदि मान लीजिए आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझसे callme4 एप के थ्रू मुझसे बात कर सकते हैं। ऐप की लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमने दे रखी है।